param shanti जी। मरकर राख होना। बापूजी ने एक वाक्य एक वीडियो में यूज़ किया है कि मरकर राख होना। बहुत बड़ी बात है कि आत्मा आ, उसके अंदर ये भाव कब आता है। देखिए, बापूजी ने अपने वीडियो में कहा है कि जो बीज रूप आत्मा है वो इस स्थिति में पहुंचेगी। तो ये जो स्थिति है वो इतनी गहरी स्थिति है कि इस स्थिति के अंदर जो बेहद की आत्मा है वो सिर्फ और सिर्फ विश्व के कल्याण के लिए ही जीती है। अपना पर्सनल कोई भी उसके अंदर, उसका पर्सनल कोई भी आ, कुछ पाना कुछ खोना, कर्मातीत स्थिति तो फिर भी कर्म में रहने की बात है, पर ये स्थिति तो वो है जिसमें वो अपने लिए भी कुछ नहीं सोचती, और जिसे कहते हैं कि ब्रह्म स्थिति को पाना, ब्रह्म के सिवाय कोई वासना नहीं होना, brahm saman बनना, क्योंकि जो उसने सोचा है वो हमें सोचना है, जो उसकी सोच है वो मेरी सोच होनी चाहिए। और इस हद की दुनिया से हर कनेक्शन को काटना, हद के रिश्तों को ख़त्म करना, ख़त्म करना मीन्स मन से ख़त्म करना। यहाँ पे कोई भी बात जो है ये मन से जुड़ी हुई बात है, क्योंकि सबसे पहला भाव जो है वो मन में ही पैदा होता है। तो मन को उस अवस्था में पहुंचाना जहाँ पर हद की दुनिया से परे। बापूजी ने एक वीडियो में कहा है, सोचने से पहले भी सोचना कि मैं क्यों सोचूं। और अंदरूनी जो हमारी आत्मा की जो स्थिति आ जाती है वो brahm saman, behad ke परमपिता समान, बाप समान। इस स्थिति के अंदर आत्मा का स्वयं कुछ भी कोई रोल नहीं है। जैसे वो चलाना चाहता है वैसे हमने चलना है। संपूर्ण उसे कहते हैं सरेंडर भाव, कि मेरी अपनी सोच भी अपनी नहीं है। इस शरीर की सोच तो बहुत दूर की बात है, हमारे मन की सोच मन की नहीं रहनी चाहिए, क्योंकि मन मन ही के कारण तो आज धरती पे है। तो मरकर राख होना मतलब हर सेकंड हर विचार सिर्फ और सिर्फ विश्व कल्याण के सिवा हो ही नहीं सकता। ब्रह्म प्राप्ति, brahm saman बनने के सिवाय और कोई वासना जीवन में होनी ही नहीं चाहिए।
जो ब्रह्म की इच्छा है वही हमारी इच्छा होनी चाहिए। अब आप सोचो कि उस ब्रह्म की या उस बेहद के बाप की धरती पे हम बच्चों के प्रति क्या इच्छा हो सकती है, क्या भाव हो सकता है। हालाँकि वो तो कोई भी भाव से, वो तो भाव से रहित है, वो तो पावर हाउस होते हुए भी किसी के लिए ना उसके लिए घृणा है, ना किसी के लिए प्रेम। सिर्फ और सिर्फ जो उसे याद करता है वो उसके समान उसको बना देता है। मतलब ये कि ये एक ऐसी स्थिति, मर के राख होना, मतलब जीते जी अपने आप को सरेंडर करना बेहद के परमपिता की ओर। उनकी जो ड्यूटी है वो हमारी ड्यूटी बनाना, उनकी जो इच्छा है वो हमारी इच्छा होनी चाहिए। बेहद के विश्व को बदलना है वो हमारे बेहद का विश्व को बदलने की हमारी ड्यूटी होनी चाहिए। खुद के लिए कुछ भी ना रखना, न अपने लिए ना सोचना, और इस तमाम भाव की दुनिया से अभाव में चले जाना, जहाँ पे कोई भाव नहीं है, ना देह का, दूसरे के देह की बात नहीं है, स्वयं के देह की बात है, ना अपने देह का ना दूसरों के देह का। और आत्मभाव से ऊपर का ये भाव है, जहाँ पे हम मैं आत्मा हूँ वो वो भी भाव खत्म हो जाता है। अब मैं आत्मा नहीं रहा इस भाव में, मैं तो उसके समान बन चुका हूँ, उस ब्रह्म स्वरूप बन चुका हूँ। इसके बाद कोई आत्मा की और कोई स्थिति नहीं है। ये संपूर्ण परिवर्तन है आत्मा का, और इस परिवर्तन के बाद कुछ नहीं बचता। स्वयं का अस्तित्व भी एक समय के बाद खत्म हो जाएगा। ये एक अमेजिंग स्थिति है। अगर हम इस स्थिति को अनुभूति भी कर ले तो बेहद की खुशी अंदर आ जाती है, क्योंकि इसके आगे और कोई पढ़ाई नहीं है, इसके आगे और कोई प्रैक्टिस नहीं है, इसके आगे और कोई वासना नहीं है, इसके आगे कोई इच्छा नहीं है। विश्व कल्याण से भी आगे की स्थिति है ये। इस धरती लोक पे भी ऐसी कोई स्थिति नहीं। इस धरती लोक पे कोई भी मनुष्य, कोई भी साधु, कोई भी संत, कोई भी भक्ति, कोई भी योग, कोई भी सांख्य योग या कोई भी भक्ति योग ध्यान सबसे लास्ट स्टेज है। तो ये सिर्फ और सिर्फ बेहद के प्रेम से ही पाई जाती है। ये स्थिति आप और बाप, सिर्फ आप और बाप, और उसके सिवा किसी और को कोई प्रेम नहीं। बेहद का प्रेम इसे ही कहते हैं कि जब तुम उसके समान बन जाओ।
तुम्हारे दिल में इतना प्रेम हो, इतना प्रेम हो उनके लिए कि वो मजबूर हो जाए कि तुम्हें अपने जैसा बना के ही छोड़े। तो ये बहुत ही वंडरफुल है, बहुत ही वंडरफुल है, बहुत ही वंडरफुल है। इस स्थिति में आने के बाद आत्मा का कोई पावर लॉस नहीं हो सकता है, क्योंकि हमारी स्थिति बदल जाती है, हमारा संकल्पों का लॉस ख़त्म हो जाता है, हमारा विचार का लॉस ख़त्म हो जाता है। अब मन मन की तो अवस्था ही नहीं है, जब मन ही अस्तित्व में नहीं रहा तो मन क्या कर लेगा। तो यही बापूजी कहते हैं कि राग समान बनना, मतलब अपने आप अपने आप का अस्तित्व ख़त्म करके उस समान बन जाना। बेहद की स्थिति, बेहद का प्रेम, बेहद का बाप। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत बहुत सुंदर अवस्था है ये। इसको अगर आंख बंद करके अनुभूति भी कर लें तो इससे बड़ी खुशी और कोई नहीं हो सकती। अनुभूति करके देखें, हंड्रेड परसेंट अनुभूति करके देखें, अमेजिंग है ये। बेहद की परम महाशांति, बेहद की परम महाशांति, बेहद की परम महाशांति।